Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं मेरुरज्जु यानी SpinalCard के बारे में बताऊंगी। जैसा कि दोस्तों, Nervous System यानी तंत्रिका तंत्र जो है वो तीन प्रकार का होता है, सीएनएस, पीएनएस, एएनएस। सीएनएस यानी centralnervoussystem यानी केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, जिसके अंतर्गत हमारा ब्रेन और मेरुरज्जु यानी SpinalCard आता है। एंड दूसरा होता है पीएनएस यानी peripheralnervoussystem यानी परिधीय तंत्रिका तंत्र, जिसमें से तिरालीस जोड़ी नाड़ियां आती हैं, जिसमें से बारह जोड़ी हमारे ब्रेन से निकलती हैं और इकतीस जोड़ी हमारे मेरुरज्जु यानी SpinalCard से निकलती हैं। एंड तीसरा होता है एएनएस यानी automaticnervoussystem यानी स्वायत्त तंत्रिका तंत्र। यह दो प्रकार का होता है, अनुकंपी तंत्रिका तंत्र और परा अनुकंपी तंत्रिका तंत्र। जैसा कि दोस्तों centralnervoussystem यानी केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में हमारा मस्तिष्क और मेरुरज्जु आता है। मस्तिष्क के बारे में मैं पार्ट वन में यानी तंत्रिका तंत्र के पार्ट वन में बता चुकी हूँ। यह पार्ट टू है जिसमें से centralnervoussystem के अंतर्गत आने वाले मेरुरज्जु के बारे में इसमें बता रही हूँ। और मेरुरज्जु के बारे में वही चीजें बताऊंगी जो आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं, बहुत ही शॉर्ट में। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज्यादा वीडियो प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज क्वेश्चन पर बनाए गए हैं, उसका प्रैक्टिस जरूर कीजिए। एंड दोस्तों, चैप्टर वाइज एमसीक्यूज प्रैक्टिस भी कराए जा रहे हैं, उसका भी प्रैक्टिस करते रहिए। तो दोस्तों चलिए जानते हैं मेरुरज्जु क्या है। जैसा कि दोस्तों मेरुरज्जु जो है वो मेडुला ऑब्लांगेटा का निचला भाग से निकलता है और इसकी लंबाई चौंतीस से पैंतालीस सेंटीमीटर होता है। यह मेरुरज्जु जो होता है दोस्तों, जैसा कि हमारे SpinalCard जो होता है वह जो हमारे रीढ़ की हड्डी होता है, हमारे गर्दन भाग से लेकर हमारे बटक तक यानी कि तक जाता है, उसी कशेरुक दंड यानी कि रीढ़ की हड्डी में बीच में खोखला भाग होता है, उसी मेरुरज्जु जो मेरुरज्जु होता है यानी जिसे सुषुम्ना भी कहते हैं मेरुरज्जु को, SpinalCard को, यह कशेरुक दंड यानी कि रीढ़ की हड्डी के खोखले अस्थियों में स्थित होता है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है, जिसके दोनों सतहों पर एक एक खांच पाई जाती है, जिसे क्रमशः वेंट्रल फिशर यानी कि पृष्ठ मूल तथा डॉर्सल फिशर यानी अधर मूल कहते हैं। इन्हीं से SpinalCard से पतले पतले तंत्रिकाएं निकल करके हमारे शरीर के विभिन्न भागों में जाती हैं, जैसे कि गर्दन के भाग से तंत्रिकाएं जाती हैं, यानी गर्दन ग्रीवा तंत्रिकाएं आठ जोड़ों में जाती हैं और वक्षीय तंत्रिकाएं बारह जोड़ों में जाती हैं। कटी यानी कमर की तंत्रिकाएं पांच जोड़ों में जाती हैं विभिन्न अंगों में एंड सेक्रल तंत्रिकाएं पांच जोड़ों में जाती हैं एंड अनुत्रिक यानी कॉक्सिजियल तंत्रिकाएं एक जोड़े में जाती हैं। इस प्रकार समस्त शरीर में इकतीस जोड़े तंत्रिकाएं जो होती हैं SpinalCard से निकलती हैं। एंड दोस्तों रीढ़ रज्जु यानी कि मेरुरज्जु के चारों ओर भी तीन स्तरों की एक झिल्ली पाई जाती है। जैसे कि मैंने फर्स्ट वीडियो में बताया है कि हमारे ब्रेन जो होता है वह किस झिल्ली से ढकी है, मेनिंजेज। और मेनिंजेज जो होता है तीन स्तरों की होती है, ड्यूरामीटर, आर्कनाइट, पायामीटर। उसी प्रकार रीढ़ रज्जु भी के भी तीन स्तर से ढकी होती है, तीन स्तर की झिल्ली से ढकी होती है। ये तीन स्तर होते हैं। प्रथम स्तर होता है ड्यूरामीटर, मध्य होता है आर्कनाइट और आंतरिक परत होता है पायामीटर। इसी के नीचे मेरुरज्जु होता है। दोस्तों मेरुरज्जु में एक द्रव भरा रहता है, यानी SpinalCard में एक द्रव भरा रहता है जिसे सेरिब्रो स्पाइनल द्रव कहते हैं। क्या कहते हैं? वेरी इंपॉर्टेंट है यह कि मेरुरज्जु यानी SpinalCard में एक द्रव भरा रहता है, उसे क्या कहते हैं? सेरिब्रो स्पाइनल द्रव। इस प्रकार जो मेरुरज्जु है हमारे मेडुला मस्तिष्क के एक छेद होता है, वहां से वो मेडुला ऑब्लांगेटा के नीचे से भाग से शुरू होकर के सीधी कशेरुका नाल यानी कि जो हमारी रीढ़ की हड्डी होती है उसके बीचों बीच खोखले भाग से होते हुए अंत में कमर के नीचे यानी लंबर रीजन के नीचे सेक्रल से होते हुए कॉक्सिजियल जा करके एक पूंछ के रूप में खत्म होती है। और यह खत्म होते टाइम यानी कॉक्सिजियल तक जा करके यह तंत्रिकाओं के गुच्छे के रूप में खत्म होती है। इसी को हम कोडा इक्विना कहते हैं, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। ठीक है, इसी भाग को हम कोडा इक्विना कहते हैं। एंड दोस्तों हम बात करेंगे कि मेरुरज्जु यानी SpinalCard का कार्य क्या होता है। मेरुरज्जु यानी SpinalCard के दो मुख्य कार्य होते हैं। पहला कार्य यह है कि यह संवेदना तथा प्रेरणाओं का संवहन करता है, यानी मस्तिष्क तथा शरीर के विभिन्न अंगों के मध्य आने जाने वाले उद्दीपनों का संवहन करना इसका पहला कार्य है। यानी कि दोस्तों जो संदेश हमारे विभिन्न अंगों के माध्यम से हमारे मस्तिष्क को जाते हैं, यह SpinalCard के तंत्रिकाओं फैले हुए नाड़ियों से ही हमारे ब्रेन में जाता है और ब्रेन से जो भी संदेश हमारे अंगों की तरफ आते हैं वो SpinalCard से होते हुए ही आते हैं। यानी कि संदेशों को ले जाना और मस्तिष्क तक ले जाना, मस्तिष्क से संदेशों को हमारे अंगों के तक आना, ये हमारे SpinalCard का मुख्य पहला कार्य है। एंड दूसरा मुख्य कार्य है इसका प्रतिवर्ती क्रियाओं यानी Reflex Action का नियंत्रण और समन्वय करना। वेरी इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है कि प्रतिवर्ती क्रियाओं यानी Reflex Action का नियंत्रण और समन्वय कौन करता है, तो मेरुरज्जु यानी SpinalCard करता है। अब जानेंगे दोस्तों कि प्रतिवर्ती क्रिया होता क्या है।
प्रतिवर्ती क्रिया जो होता है, तंत्रिका तंत्र शरीर को बड़े पैमाने पर अनैच्छिक अथवा चेतन अवस्था में नियंत्रित करता है। जैसे कि दोस्तों प्रतिवर्ती क्रियाओं की खोज जो है वो मार्शल हॉल ने किया था। जैसे कि दोस्तों सांप को देखकर अचानक से भाग जाना, धमाका सुनकर चौंक जाना, गर्म वस्तु छूने पर तुरंत हाथ हटा लेना, ये क्या होता है? ये प्रतिवर्ती क्रिया के अंतर्गत आती है। हमको सोचने समझने का थोड़ा भी टाइम नहीं मिलता है, एकाएक एकाएक क्रिया होती है, इसी को Reflex Action यानी प्रतिवर्ती क्रिया हो, कहते हैं। जैसे कि दोस्तों तंत्रिकाओं के भीतर संवेदनाओं की जो गति होती है 130 से 200 मीटर प्रति सेकंड होती है। दोस्तों प्रतिवर्ती क्रिया जो है यानी Reflex Action जो है वो दो प्रकार की होती है। पहला अप्रतिबंधित प्रतिवर्ती क्रिया और दूसरा प्रतिबंधित प्रतिवर्ती क्रिया। जो अप्रतिबंधित प्रतिवर्ती क्रिया होती है वह जन्मजात होती है, जैसे कि तेज प्रकाश पड़ने पर पुतली का सिकुड़ना, छींकना, खांसना, ये अप्रतिबंधित प्रतिवर्ती क्रियाएं हैं, ये जन्मजात हमारे में उपलब्ध होती हैं। दूसरा है प्रतिवर्ती क्रिया प्रतिबंधित प्रतिवर्ती क्रिया, जिसमें प्रतिबंध होता है, जैसे कि नियमित प्रशिक्षण या अधिगम यानी सीखने से यह आता है। जैसे कि प्रारंभ में इनका नियंत्रण मस्तिष्क के द्वारा होता है, अब बाद में इन क्रियाओं का नियंत्रण मेरुरज्जु यानी SpinalCard के द्वारा होने लगता है। जैसे कि साइकिल चलाना, नाचना, टाइपिंग करना, तैरना, स्वादिष्ट भोजन को देखकर मुंह में पानी आना। मान लीजिए दोस्तों आप साइकिल चलाना ही सीखते हैं, शुरू शुरू में आप जब सीखते हैं तो नहीं चला पाते हैं, आप बार बार गिरते हैं, उस समय हमारा उसको कंट्रोल कौन करता है? हमारा ब्रेन करता है, मस्तिष्क करता है। यानी कुछ समय बाद हम साइकिल चलाना सीख जाते हैं। तो क्या होता है कि आप बात करते हुए भी किसी भी प्रकार से आप साइकिल चला लेते हैं और आपको कोई दिक्कत नहीं होती है। उस समय जब आप सीख जाते हैं तो उस समय हमारा ब्रेन उसको कंट्रोल ना करके मेरुरज्जु कंट्रोल करता है। उस पर ध्यान देने की आपको कुछ आवश्यकता नहीं होती है, आप काम करते करते किसी से बात करते हुए भी साइकिल चला सकते हैं। तो इस प्रकार प्रशिक्षण या नियमित प्रशिक्षण और अधिगम से प्रतिबंधित प्रतिवर्ती क्रियाएं होती हैं। इस प्रकार हमने जाना कि जो प्रतिवर्ती क्रियाएं होती हैं वो दो प्रकार की होती है, एक जन्मजात होती है यानी अप्रतिबंधित प्रतिवर्ती क्रिया, और एक प्रतिबंधित होती है जो नियमित प्रशिक्षण और अधिगम से होती है। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि मेरुरज्जु का कार्य क्या है और प्रतिवर्ती क्रियाएं क्या है और यह कितने प्रकार की होती है। दोस्तों इससे बाहर इससे क्वेश्चन नहीं पूछ सकता है, इसलिए मैं यहीं पे इसको एंड करती हूँ। I hope कि दोस्तों आपको अच्छे से समझ में आया होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा दोस्तों। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम तंत्रिका तंत्र के तीन भागों यानी centralnervoussystem के बारे में मैंने बता चुकी, फर्स्ट और सेकेंड वीडियो बता वीडियो में। एंड अब सेकेंड।
भाग यानी परिधीय तंत्रिका तंत्र यानी पेरिफेरल Nervous System के अंतर्गत पार्ट थर्ड में बताऊंगी। पेरिफेरल Nervous System के अंतर्गत तिरालीस जोड़े नाड़ियां जो होती हैं, बारह जोड़े हमारे दिमाग से निकलती हैं और इकतीस जोड़े स्पाइनल नाड़ी Spinal Card से निकलती हैं। इसी के बारे में नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों। बने रहिए मेरे चैनल पे सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ने के लिए। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।